प्रेरित पौलुस की रोमियो के नाम पत्री अध्याय पाँच वचन सात और आठ मैं पढ़ रही हूँ, ध्यान देकर सुनो। किसी धर्मी जन के लिए कोई मरे यह तो दुर्लभ है, परंतु हो सकता है किसी भले मनुष्य के लिए कोई मरने का भी साहस करे। परंतु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीति से प्रकट करता है कि जब हम पापी ही थे तभी मसीह हमारे लिए मरा। Hallelujah, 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 hallelujah. वचन कहता है किसी धर्मी जन के लिए कोई मरे यह तो दुर्लभ है। ऐसा हो नहीं सकता कि धर्मी जन के लिए, भले मनुष्य के लिए कोई मरेगा, पर ऐसा कभी हो सकता है कि भले मनुष्य के लिए कोई मरने का साहस भी करेगा। पर परमेश्वर उसका जो प्यार हमारे ऊपर है, वह प्यार, उस प्यार की भलाई उसने इस रीति से प्रकट की है। परमेश्वर ने उसका प्यार जो हमारे ऊपर है वो इस तरह से दिखाया है कि जब हम पापी ही थे तभी मसीह हमारे लिए मरा। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. यह वचन हमें परमेश्वर के प्यार के बारे में बता रहे हैं। परमेश्वर दुनिया के हर मनुष्य के ऊपर, हर इंसान के ऊपर कितना प्यार करता है। बुरी बात यह है कि दुनिया जानती ही नहीं कि परमेश्वर हमारे ऊपर प्रेम करता है, पर इस वचन में परमेश्वर का प्यार कितना बड़ा है, कितना महान है, वो दिखाया है। यदि आपको पूछा गया कि क्या परमेश्वर आपसे प्यार करता है, कोई लोग जवाब देंगे मैं नहीं सोचता, मैं नहीं सोचती कि परमेश्वर मुझ पर प्यार करता है, क्योंकि यदि वो मुझ पर प्यार करता तो मैं इतना गरीब क्यों हूँ? यदि वो मुझ पर इतना प्यार करता तो मेरे पास नौकरी क्यों नहीं है? यदि वो मुझ पर प्यार करता तो मेरे पास रहने के लिए मकान क्यों नहीं है? यदि वो मुझ पर प्यार करता है तो मेरे शरीर में बार-बार बीमारियां क्यों आ रही है? कितने बार हम इंसान के प्यार के बारे में सोचते हैं, बोलते भी हैं और इंसान के प्यार के ऊपर बड़ी-बड़ी कविताएं भी लिखी जाती है।
माँ का प्यार कितना बड़ा होता है, पिताजी का प्यार कितना बड़ा होता है, एक बहन का प्यार कितना बड़ा होता है, एक भाई का प्यार कितना बड़ा होता है। पर दुनिया में ऐसी बहुत कम कविताएं उपलब्ध है जिसमें परमेश्वर के प्यार के बारे में लिखा गया है। Hallelujah, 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 hallelujah. दुनिया में माँ के लिए एक दिन मनाया जाता है जिसे मदर्स डे बोलते हैं। पिताजी के लिए एक दिन मनाया जाता है जिसे फादर्स डे बोलते हैं। पर दुनिया में क्या परमेश्वर के लिए कोई दिन मनाया जाता है? उस आसमानी खुदा के लिए जिसने हमें बनाया है, जिसने हमें जीवन दिया है। 365 दिनों में से एक दिन भी उसके लिए कोई नहीं मनाता। इसलिए मैंने कहा कि माँ का प्यार कितना बड़ा है। आप देखो पूरे दुनिया भर में कविता ही कविता है। माँ का प्यार कितना बड़ा, पिताजी का प्यार कितना बड़ा, बहन का प्यार कितना बड़ा, पर परमेश्वर का प्यार कितना बड़ा कोई नहीं बोलता, क्योंकि लोग जानते ही नहीं है कि परमेश्वर हम पर प्यार करता है। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाइबल हमें चिल्लाकर कहती है कि परमेश्वर प्रेम है, वो तुमसे प्यार करता है, प्यार करता है और सिर्फ प्यार करता है। वो तुमसे कभी नफरत नहीं करता। दुनिया के लोग कहते हैं पहली बात हम परमेश्वर को पहचानते नहीं, वो कैसा दिखता है, कहाँ रहता है, क्या बोलता है, हम जानते नहीं। और दूसरी बात, यदि वो होगा भी तो भी वो हमसे प्यार जरूर नहीं करता है, क्योंकि यदि वो प्यार करता होता तो हमारे जीवन में मुसीबतें ना आती, हमारे जीवन में परेशानी ना आती। Hallelujah, hallelujah. पर क्या ये सच है परमेश्वर ने हमें छोड़ दिया है? क्या ये सच है कि परमेश्वर हमसे नफरत करता है? क्या ये सच है कि परमेश्वर हम पर प्यार नहीं करता है? बाइबल हमें साफ कहती है कि एक माँ अपने बच्चे के ऊपर जितना प्यार करती है, इससे कई गुना ज्यादा परमेश्वर हमसे प्यार करता है। Hallelujah, hallelujah. पर फर्क ये है कि इंसान का प्यार हमें दिखाई देता है, परमेश्वर का प्यार दिखाई नहीं देता है। आज सुबह हम उठे, हमारे उठने से पहले सूरज की रोशनी आ रही थी। ये सूरज बनाया किसने?
रात भर हम सो रहे थे, तभी हम कहाँ पर थे हमें नहीं मालूम, और ये भी नहीं पता था कि सुबह हम जाग जाएंगे या नहीं। हमें जगाया किसने? रात भर हम सोए हुए थे, तब हमारे शरीर में जो सांस चल रही थी वो किसने शुरू रखी? किसने हमें जिंदा रखा? किसने हमारी रक्षा की? किसने सुबह हमें जगाया? और किसने हमें सूरज की रोशनी दी? किसने हमें हवा दी? किसने हमें पानी दिया? और किसने हमारी सारी जरूरतों को पूरा किया? लोग सोचते ही नहीं है। परमेश्वर का प्यार आंखों से दिखाई नहीं देता है, इसलिए लोग कहते हैं कि परमेश्वर है नहीं, और यदि होगा तो भी वो हमसे प्यार नहीं करता है, क्योंकि हमें बस मुसीबतें दिखाई देती है, परेशानियां दिखाई देती है, बीमारियां दिखाई देती है, पर परमेश्वर का प्यार दिखाई नहीं दे रहा है। Hallelujah, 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 hallelujah. Bible कहती है परमेश्वर प्यार है, वो प्यार है और सिर्फ प्यार है। वो मनुष्यों का भला करता है, भला करता है और सिर्फ भला करता है। वो कभी किसी का बुरा नहीं होने देता। Hallelujah, hallelujah. एक सत्य घटना बताई जाती है। एक व्यक्ति नाव में से कहीं जा रहा था और अचानक बहुत बड़ी तूफान आ गई, उसकी नाव डूब गई। ये व्यक्ति तैरते तैरते किनारे पर आ गया, पर वहां पहुंचने के बाद उसके ध्यान में आ गया कि यहाँ बस जंगल ही जंगल है, यहाँ कोई रहता नहीं है। उसने बहुत दिन राह देखी कि कोई तो जहाज एक समुंदर से इस तरफ आएगा और मैं उस जहाज में बैठकर मेरे घर वापस लौट जाऊंगा। बहुत दिन तक उसने राह देखी, उस किनारे पर कोई जहाज नहीं आया, क्योंकि वह एक सुनसान जगह थी, जंगल से भरी हुई, वहां कोई इंसान आता ही नहीं था, तो जहाज आने का सवाल नहीं था। फिर उसने सोचा, अभी बची हुई मेरी जिंदगी मुझे यहीं पर काटनी पड़ेगी। उसने वहां पर एक झोपड़ी बनाई, उस झोपड़ी में रहने लगा। वो जंगल में घूमता था, जो भी जड़ी बूटियां फल मिलता था खाता था, झोपड़ी में आकर सो जाता था। कुछ दिन बीत गए और एक दिन वो ऐसे ही जंगल में गया था। जब भी वो वापस आया तभी उसने देखा कि उसकी झोपड़ी को आग लगी हुई है और पूरी उसकी झोपड़ी जल रही है। जब उसने देखा तब उसका दिल बहुत दुखी बन गया और वो आसमान की ओर देखकर रो, रोकर बोलने लगा, है परमेश्वर, तू है कहाँ?
कितने दिन से मैं इस सुनसान जगह पर अकेला पड़ा हूँ, यहाँ कोई नहीं आ रहा है। कितने दिनों से मैंने मेरी औरत को, मेरे बच्चों को नहीं देखा है, यहाँ से बाहर निकालने का कोई रास्ता भी नहीं है, और इतनी मेहनत उठाकर मैंने ये झोपड़ी बना दी थी, इसे भी तूने जला डाला। तू है कहाँ पर? तू इतना दुष्ट क्यों है? तू मुझ पर इतना नाराज क्यों है? क्यों मुझे सता रहा है? क्यों मुझे पीड़ा दे रहा है? वो परमेश्वर को इल्जाम दे रहा था, रो रहा था, जोर जोर से चिल्ला रहा था और वैसा ही निराश होकर वहां पर बैठा रहा। उतने में उसे दिखाई दिया दूर से समुंदर से एक जहाज उस किनारे की तरफ आ रहा था। जब उसने जहाज देखा वो बड़ा खुश हो गया, दौड़ते हुए किनारे के पास जाकर रुका। जहाज रुका, उसमें से कुछ लोग उतर कर आए और उसे बोले, चलो हम तुझे लेने के लिए आए हैं। ये व्यक्ति ने कहा, तुझे तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहाँ पर अटका हुआ हूँ? उन्होंने कहा, हमें किसी ने बताया नहीं, हम यहाँ से होकर जा रहे थे, पर हमने यहाँ कुछ तो जलते हुए देखा और ये सोचा कि कोई मनुष्य यहाँ अटका हुआ है और हमें बुलाने के लिए उसने ये जाल बना दिया है। हालेलुया, हालेलुया। बहुत बार हम भी ऐसा ही करते हैं, परमेश्वर के प्यार को हम समझते नहीं हैं और बार बार बोलते हैं, प्रभु तू मुझे क्यों पीड़ा दे रहा है, तू मुझे क्यों सता रहा है। कितने बार हम बोलते हैं, क्यों मैं बीमार हूं। आपको बीमारी है और आप परेशान हैं, प्रभु ने आपको एक अच्छा सुंदर शरीर दिया, इसके लिए जिंदगी में कभी उसको thank you बोला है? कभी उसको धन्यवाद दिया है? एक सुंदर शरीर दिया, उसके लिए कभी उसे धन्यवाद बोला है क्या? नहीं बोला। और जब बीमारी आई तब बोलते हैं, प्रभु क्यों मुझे सता रहा है। परमेश्वर प्यार है, प्यार है और वो प्यार है। इस वचन में लिखा गया है कि परमेश्वर ने अपना प्यार इस रीति से प्रकट किया कि जब हम पापी ही थे तभी मसीह हमारे लिए मरा। कोई धर्मी जन के लिए मरने के लिए तैयार नहीं हो जाएगा, भले मनुष्य के लिए भी कोई मरने का साहस नहीं करेगा, पर परमेश्वर ने हम पर इतना प्यार किया कि हम पापी थे तभी प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए क्रूस पर मर गया। एक इंसान के प्यार को सीमा होती है, हर किसी के प्यार को सीमा होती है, हर कोई एक सीमा तक प्यार करता है, उसके बाहर प्यार नहीं कर सकता है। पर परमेश्वर के प्यार को कोई सीमा नहीं है। बहुत साल पहले की घटना है, एक व्यक्ति प्रार्थना में आया था, उसने ब्रदर को ऐसा बताया, मेरा लड़का मुझे इतना परेशान करता है, इतना परेशान करता है और मैं उसे इतना तंग हो चुका हूँ कि कई बार मैंने सोचा गुंडा लोगों को सुपारी देकर मेरे लड़के को जान से मार डालो। खुद का बेटा जान से मारना चाहता है क्योंकि बेटे की सारी हरकतों से तंग हो चुका है। वो प्रार्थना में आया था और ब्रदर को बता रहा था, मैं मेरे लड़के के बुरे हरकतों से इतना तंग हो चुका हूं कि उसको जान से मारने की कोशिश कर रहा हूं। मनुष्य के प्यार की एक सीमा रहती है। कोई व्यक्ति शराबी होता है, उसकी माँ उसे समझाती है, पिताजी समझाते हैं, घर वाले समझाते हैं, वो किसी की बात सुनता नहीं, तभी घर वाले बोलते हैं अच्छा हो जाएगा यदि मर जाएगा, अच्छा हो जाएगा यदि मर जाएगा। क्यों? क्या हो गया? प्यार खत्म हो गया। जो कोई बुरा बर्ताव करता है उसे समझाने के लिए लोग कोशिश करते हैं, जब ये सुधरता ही नहीं तभी लोग सोचते हैं ये मर जाएगा तो अच्छा हो जाएगा। दुनिया में सारे लोग पाप में डूबे हुए थे, शैतान का सुनकर गलत रास्ते से चल रहे थे। परमेश्वर ने आसमान से मनुष्यों की हालत देखी, तभी उसने ये नहीं सोचा मैं इन सबको उठाकर उस अग्नि के जाल में नरक में डाल दूंगा। उसने ये नहीं सोचा मैं इनको शैतान के हाथ में छोड़ देता हूं, वो जिंदगी भर दुख उठाते रहे, मरने के बाद नरक में जाए। ये पाप करते हैं, मेरी बात को सुनते नहीं, मैं उन पर इतना प्यार करता हूँ, इतना प्यार करता हूँ, तो भी मेरे प्यार के ऊपर देखते नहीं है, शैतान की बात को सुनते हैं। अभी जाने दो शैतान के हाथ में, तड़पते रहने दो उनको, मरने के बाद नरक में भी जाने दो। नहीं, इसीलिए तो बताया है परमेश्वर असीमित प्यार करता है। उसने जब आसमान से मनुष्यों की हालत देखी कि इंसान पाप करता है, पाप की वजह से शैतान के हाथ में जाता है, दुख उठाता है, मरने के बाद उसकी आत्मा नरक में जाती है, तब उसका दिल तरस से भर गया, करुणा से भर गया और इंसान को बचाने के लिए वो परमेश्वर इंसान बनकर धरती पर आया। इंसान के सारे पापों की सजा उसने खुद के बदन पर ली, सारे पापों का दंड खुद के कंधे पर उठाया, इसीलिए कि जो कोई उस पर विश्वास करेंगे उन्हें पापों की क्षमा मिल जाएगी, उनकी आत्मा के ऊपर जो पाप के दाग लगे हुए हैं वो खत्म हो जाएंगे, उन्हें धरती पर स्वर्ग के आशीष मिल जाएंगे और यहाँ का जीवन खत्म होने के बाद वे अनंत जीवन में यानी परमेश्वर के घर में प्रवेश करेंगे। इतना पापी इंसान, इतना पापों से भरा हुआ इंसान, इतना गंदगी से भरा हुआ इंसान, पर परमेश्वर ने ये नहीं सोचा कि मैं इसे नरक में डाल दूंगा, बल्कि परमेश्वर ने सोचा मैं बचाऊंगा।
मैं खुद इंसान बनकर धरती पर जाऊंगा, इनके पापों का दंड खुद लूंगा, इनके पापों की सजा मैं खुद उठाऊंगा, ताकि मुझ पर विश्वास करने के द्वारा इन्हें पापों की क्षमा मिल जाएगी और ये मेरे साथ हमेशा के लिए स्वर्ग में आएंगे। Hallelujah, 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 hallelujah. इसलिए वचन कहता है कि परमेश्वर अपने प्यार की भलाई इस रीति से प्रकट करता है। उसने इत-, हमारे ऊपर जो इतना बड़ा प्यार किया, वो ऐसा प्रकट किया कि जब हम अच्छे थे, जब हम धर्मी थे, जब हम सही रास्ते से चल रहे थे, तभी नहीं, बल्कि जब हम बुरे थे, गंदगी से भरे हुए थे, पापों से भरे हुए थे, तब हमें बचाने के लिए प्रभु यीशु ने क्रूस पर अपनी जान दी। Hallelujah, hallelujah. जब यीशु धरती पर आया तब उसने परमेश्वर का सच्चा प्यार दिखाया। उसने लोगों को बीमारियों से चंगा किया, अंधे की आंखें खोली, गूंगे को बोलने की शक्ति दी, मरे हुए को जिंदा किया, रोने वाले के आंसुओं को पोंछ डाला और हर पापी को उसने क्षमा किया। हर पापी को, उसके पास जितने पापी लोग आए उनको उसने क्षमा किया। वो परमेश्वर था, पवित्र था, पाप विरहित था, तो भी पापियों के बीच में रहा। प्रभु यीशु के बारे में ऐसी घटना हुई थी कि एक बार वो एक घर में खाना खाने के लिए बैठा हुआ था, तब उस गांव की एक पापी औरत उस घर में आ गई। वो यीशु के चरणों के पास बैठकर रोने लगी, क्योंकि उसे अपने पापों का एहसास हो रहा था, पापों के लिए बुरा लग रहा था। वो प्रभु यीशु के चरणों के पास बैठकर रोने लगी। अपने आंसुओं के द्वारा उसने यीशु के पैरों को धोआ और अपने बालों से उसके पैरों को पोंछ दिया। जब ये सब कुछ चल रहा था, उस घर में बड़ी भीड़ मौजूद थी, क्योंकि यीशु वहां पर था। ये भीड़ ये सारी घटना को देख रहे थे। ये औरत कैसे रो रही है, कैसे उसके आंसू प्रभु यीशु के चरणों पर गिरते जा रहे हैं, गिरते जा रहे हैं, और वो अपने बालों से कैसे उस आंसुओं को पोंछ रही है। घर में मौजूद सारे लोग देख रहे थे और वो मन में सोच रहे थे कि यदि ये परमेश्वर का पुत्र है, यदि ये पवित्र परमेश्वर है, तो इस पापी औरत को खुद को छूने क्यों दे रहा है? वो तो पापी औरत है, वो उसे दूर क्यों नहीं हटा रहा है? उसे छूने की इजाजत क्यों दे रहा है?
यदि ये पवित्र परमेश्वर है तो उस पापी औरत को अपने को छूने की परमिशन क्यों दे रहा है? लोग अपने मन में सोच रहे थे। प्रभु यीशु ने जान लिया कि यहाँ खड़े लोग क्या सोच रहे हैं, अपने अपने मन में क्या विचार ला रहे हैं। यीशु ने जान लिया और उस घर के मालिक को कहा, जब मैं तुम्हारे घर में आया तब तुमने मुझे पैर धोने के लिए पानी तक नहीं दिया, पर इस औरत ने उसके आंसुओं से मेरे पैरों को धो डाला है। तुमने कुछ नहीं प्यार किया, पर देखो इसने कितना प्यार किया। और फिर उसकी ओर मुड़कर यीशु ने कहा, इसने जितने सारे पाप किए हैं सारे पापों को क्षमा की गई है। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. परमेश्वर पाप से नफरत करता है, पापियों से नहीं। वो पाप से घृणा करता है, पापी मनुष्य से घृणा नहीं करता। यदि वो पापी मनुष्य से घृणा करता है तो आपको और मुझे उसके सामने खड़े रहने की कोई हिम्मत नहीं है। हमें कोई हिम्मत नहीं है, क्योंकि वह परमेश्वर जो प्यार का सागर है, प्यार से भरा हुआ है, वही परमेश्वर एक भस्म करने वाला अग्नि भी है। यदि हम पाप से भरे हुए हैं और वो पापी व्यक्ति से नफरत करता है तो उसके अग्नि में हम भस्म हो जाएंगे। पर वो प्यार से भरा हुआ परमेश्वर है। वो इंसान बनकर धरती पर आया, उसने हमारे पापों का दंड खुद लिया। पूरी मानवता ने जितने पाप किए थे, जितना शैतान का सुना था, उसके लिए जो सजा उसे होने जा रही थी, जो दंड हमें लेना था, वो दंड प्रभु यीशु ने लिया। उसे मारा गया, उसको बहुत सताया गया, उसको बहुत पीड़ा दी गई, उसने बहुत वेदना उठाई, पर इसलिए नहीं कि उसने कुछ गुनाह किया था, उसने कुछ गलती की थी। प्रभु यीशु ने अपने पूरे जिंदगी में कभी पाप नहीं किया, उसने एक भी पाप नहीं किया, एक बार भी शैतान का नहीं सुना, उसने अपनी जिंदगी में एक भी गलती नहीं की, एक भी नहीं। जो भी उसने सहा और जो भी दुख उसने उठाया, वो आपके पापों के लिए, मेरे पापों के लिए और दुनिया के हर मनुष्यों के पापों के लिए उठाया, ताकि उसके कोड़े खाने से हम चंगे हो जाएंगे, ताकि उसके बलिदान के द्वारा हमें पापों की क्षमा मिल जाएगी। उसके बहे हुए खून के द्वारा हमारी आत्मा को शुद्ध किया जाएगा, हमारा परमेश्वर के साथ मेल हो जाएगा, शैतान के बंधन से हम मुक्त हो जाएंगे, हमारे जीवन के सारे श्राप खत्म हो जाएंगे, स्वर्ग के परमेश्वर के आशीष हमारे जीवन में बहने शुरू हो जाएंगे। और सबसे बड़ा आशीष, धरती का जीवन खत्म होने के बाद हम अनंत जीवन में प्रवेश कर पाएंगे।
हालेलुया, हालेलुया। मेरे प्यारे भाई और बहनों, परमेश्वर प्यार है, परमेश्वर प्यार है और परमेश्वर असीमित प्यार है। तुम्हारे दिल की आंखें जब तुम खोलोगे तभी परमेश्वर का प्यार दिखाई देगा। इन आंखों से परमेश्वर का प्यार दिखाई नहीं देता है। इसीलिए तो प्रभु यीशु ने कहा, आसमान के पंछियों को देखो, ठीक से देखो, गौर से देखो, तो क्या हो जाएगा? तुम जानोगे कि पंछी कुछ भी काम नहीं करते हैं, ना बोते हैं, ना काटते हैं, ना बटोरते हैं, कुछ भी काम नहीं करते हैं, तो भी उन्हें सही समय पे खाने को मिलता है। ये बिना मेहनत किए, बिना पसीना बहाए अच्छे से खाना खाते हैं और बड़ी खुशी से अपनी जिंदगी बिताते हैं। तुम्हारा स्वर्गीय पिता यदि आसमान के पंछियों को खाने के लिए दे रहा है तो क्या वो तुम्हें खाने को नहीं देगा? वो तुम्हारा पिता है। परमेश्वर हमारा पिता है, पंछियों का पिता नहीं, उनका बस सृष्टि करता है। वो पंछियों का सृष्टि करता है, प्राणियों का सृष्टि करता है, पर इंसान का सृष्टि करता है और उसके साथ इंसान का सच-, सच्चा बाप है, अनंतकालीन बाप है। वो यदि हमारा बाप है तो वो हमें भूखा कैसे रखेगा? वो यदि हमारा बाप है तो वो हमें खाने को कैसे नहीं देगा? पर ये हम कब जानेंगे, कब समझेंगे? जब हमारी दिल की आंखें खुल जाएगी, तभी इन आंखों से परमेश्वर का प्यार दिखाई नहीं देता। हालेलुया। आज दुनिया में लोग रो रहे हैं, परेशान है। एक तरफ से परमेश्वर अपना प्यार प्रकट कर रहा है, फिर भी दूसरी तरफ से लोगों के आंसू बहना शुरू है। दूसरी तरफ से लोग दुख उठा रहे हैं, बोझ उठा रहे हैं, अपने पापों का बोझ उठाकर चल रहे हैं, क्योंकि वे नहीं जानते कि परमेश्वर उनसे कितना प्यार करता है। जिंदगी में जो मनुष्य परमेश्वर के प्यार को पहचानता है, जो मनुष्य जानता है कि परमेश्वर मुझ पर कितना प्यार करता है, उसने मुझे कितना दिया है, कितना अनुग्रह मुझ पर हुआ है, कितनी कृपा मुझ पर हुई है, स्वर्ग से कितनी बड़ी मेहरबानी मुझ पर हो गई है, इस सच्चाई को जो जानते हैं उनके दिल में स्वर्ग की शांति बनी रहती है। Hallelujah, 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 hallelujah. चाहे आपकी जिंदगी में वो झोपड़ी जलते हुए आपको दिखाई दे रही होगी, पर इसके पीछे परमेश्वर का मकसद है कि आपको उस दुख से हमेशा के लिए छुटकारा दे। हालेलुया।
हालेलुया। हम बस बीमारियों को देखते हैं, परेशानियों को देखते हैं, संकट को देखते हैं, परमेश्वर कितना प्यार करता है ये नहीं देखते, उसने मुझे दिया क्या है ये नहीं देखते, कितना अनुग्रह मुझ पर हुआ है ये नहीं देखते। हमेशा हम हमारे पास, हमसे दूसरे के पास जितना अच्छा है उसके ऊपर देखते हैं, उसका अच्छा चल रहा है, उसका कितना अच्छा चल रहा है, इसका कितना अच्छा चल रहा है। इससे जो आपसे ज्यादा दुख में है उनके ऊपर देखो। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। एक कहानी बताई जाती है, एक गरीब बाप का बेटा था जिसको जूते खरीदने थे। वो बार बार अपने पिताजी से कहता था मैं जूते चाहता हूँ, पर पिताजी बेचारा गरीब था, वो कभी अपने लड़के को जूते खरीद कर नहीं ला कर दे पाया। और ये लड़का हमेशा शिकायत करते रहता था कि तू मेरा बाप है पर मेरी ज़रूरत को पूरा नहीं करता है, मेरे दोस्त देख स्कूल में आते हैं, जूते पहनते हैं, उनका सब अच्छा चल रहा है, मुझे साधारण जूते भी नहीं मिल रहे हैं। और वो बोलता था कि हे प्रभु तू कैसा है, मुझे ऐसा गरीब बाप दिया जो मुझे जूते भी लाकर नहीं दे सकता है। एक दिन ये लड़का अपने पिताजी के साथ रास्ते से जा रहा था, तब उसने उसकी उम्र के दूसरे एक लड़के को देखा जिसको पैर ही नहीं थे, जिसको पैर नहीं थे, अपाहिज था और वह ऐसा दुर्बल हालत में बैठा हुआ था। जब उसने लड़के, उस अपाहिज लड़के को देखा तब उसे बहुत बुरा लगा। उसका बाप बस उसकी ओर देखने लगा, कुछ बोला नहीं। तभी वो लड़का बोला, इस लड़के से मैं ज़्यादा आशीषित हूँ क्योंकि परमेश्वर ने मुझे अच्छे पैर दिए हैं। हालेलुया। हमेशा हमसे किसी के पास ज्यादा है उसके ऊपर हम देखते हैं, इसके पास ये है मेरे पास नहीं, उसके पास ये है मेरे पास नहीं, उसके पास ये है मेरे पास नहीं। मत भूलो, तुमसे भी बहुत दुखी लोग दुनिया में है, तुमसे भी बहुत ज्यादा निराश लोग दुनिया में है, और उनसे ज्यादा परमेश्वर ने तुम्हें आशीष दिया है। दिल की आंखें खोलो, आत्मा की आंखें खोलो तो तुम्हें परमेश्वर का प्यार दिखाई देगा। और जब तुम परमेश्वर के प्यार को जानोगे तब तुम्हारे दिल में शांति बनी रहेगी। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्वर ने तुम्हें शरीर दिया है, मकान दिया है, अच्छा परिवार दिया है, ये सब तो दिया ही है। इसके सब, इससे सबसे बढ़कर आशीष जो उसने दिया है, प्रभु यीशु ने हमारे लिए क्रूस पर जान दी है।
वो हमारे लिए क्रूस पर मरा है। अभी हमें हमारे पापों का बोझ उठाना नहीं है, हमें हमारे पापों का दंड उठाना नहीं है। हमें विश्वास है, हमें भरोसा है कि प्रभु यीशु हमारे लिए मरा है, उसने हमें पापों की क्षमा दी है, हमारे जीवन में स्वर्ग की रोशनी आ चुकी है और हमारे नाम स्वर्ग के जीवन के किताब में लिखे गए हैं। जब ये धरती का जीवन खत्म हो जाएगा तब हम यहाँ से निकलकर स्वर्ग में पहुंचेंगे, परमेश्वर के साथ रहेंगे, अनंत काल की खुशी हमारे जीवन में रहेगी। यहाँ धरती पर रोना है, धरती पर बीमारी है, धरती पर आंसू है, उस अनंत जीवन में आंसू नहीं होंगे, बीमारी नहीं होगी, परेशानी नहीं होगी, क्योंकि उस अनंत जीवन में शैतान को प्रवेश नहीं है। शैतान वहां नहीं, इसलिए किसी भी प्रकार का बुरा वहां नहीं है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। प्रभु यीशु का क्रूस पर का बलिदान यह परमेश्वर ने हमारे ऊपर किया हुआ सबसे बड़ा प्यार है, सबसे बड़ा प्यार। उसने आपको शरीर दिया, उसने आपके जिंदगी में बहुत सारे आशीष दिए। इन सबसे बढ़कर सबसे बड़ा आशीष ये है कि यीशु हमारे लिए क्रूस पर मरा। उसके बलिदान के कारण हमें पाप की क्षमा मिलती है, उसके बलिदान के कारण हमें छुटकारा मिलता है, उसके बलिदान के कारण हम शैतान के बंधन से मुक्त हो जाते हैं, उसके बलिदान के कारण हम स्वर्ग की आशीषों को पाते हैं और उसके बलिदान के कारण हमें भरोसा है कि मरने के बाद हम स्वर्ग में पहुंचेंगे। Hallelujah, hallelujah.